राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान अलंकरण समारोह का आयोजन इंदौर में होने जा रहा है। पहली बार यह समारोह स्वर कोकिला लता मंगेशकर के नाम से बने ऑडिटोरियम में होगा। यह समारोह 27-28 सितंबर को होगा, जिसे लेकर संभागायुक्त दीपक सिंह ने बैठक ली। देखिए ये खास रिपोर्ट। राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान अलंकरण समारोह और गीत संगीत संध्या 27 और 28 सितंबर को इंदौर में आयोजित होगी। समारोह में संगीतकार उत्तम सिंह और दक्षिण भारत की सुप्रसिद्ध पार्श्व गायिका के एस चित्रा को राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान अलंकरण से सम्मानित किया जाएगा।
ये लता मंगेशकर अलंकरण समारोह है जो 27 और 28 तारीख को होना है। 27 तारीख को यहाँ की लोकल कलाकारों को एकत्र करके लता जी को गाने वाले बच्चों से ये कार्यक्रम हो रहा है और 28 तारीख को लता अलंकरण होगा, जिसमें माननीय मुख्यमंत्री जी आएंगे और दो लता अलंकरण अवार्ड सेलेक्ट हुए हैं, जिसमें एक उत्तम कुमार जी और दूसरा के एस चित्रा जी हैं। तो उन दोनों को अवार्ड किया जाएगा और उसके बाद में उनका कार्यक्रम होगा। चित्रा जी बहुत मशहूर हस्ती हैं, आप सब लोग जानते हैं उनको और बहुत सुंदर सुंदर उनके गाने हैं। इनविटेशन के लिए कार्ड छप रहे हैं, वैसे ओपन टू ऑल है, कोई भी आ सकता है, लेकिन कार्ड छप रहे हैं और सब पहुंचाए जाएंगे। शहर भर में होर्डिंग्स लगाए हैं हमने।
इस आयोजन की व्यापक तैयारियों के संबंध में कमिश्नर दीपक सिंह की अध्यक्षता में बैठक आयोजित हुई। कमिश्नर सिंह ने निर्देश दिए कि राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान अलंकरण समारोह पूर्व गरिमामय प्रबंधों के साथ आयोजित हो। आयोजन स्थल पर बेहतर से बेहतर प्रबंध सुनिश्चित किए जाएं, जिसे लेकर सभी की जिम्मेदारियां तय की गईं।
मध्य प्रदेश शासन द्वारा लता मंगेशकर जी के नाम पे जो अलंकरण समारोह किया जाता है वो आगामी 28 सितंबर को निर्धारित हुआ है। उसके तैयारी के बारे में आज बातचीत की गई है। सभी लोगों को जिम्मेवारियां दी गई हैं। मैं इंदौर के जो संगीत और कला प्रेमी हैं उनसे आग्रह करूंगा कि आप ज़रूर इस लता मंगेशकर अलंकरण समारोह में आइए, सुमधुर संगीत भी सुनिए और जिन ख्यातिलब्ध कलाकारों को सम्मान किया जा रहा है उनके प्रति अपना सम्मान भी व्यक्त करिए।
27 सितंबर को स्थानीय कलाकारों की प्रस्तुति और प्रोत्साहन कार्यक्रम आयोजित होगा। इसमें स्थानीय कलाकारों को आमंत्रित किया जाएगा। राजेंद्र नगर में बने लता मंगेशकर ऑडिटोरियम को पूरी तरह से आधुनिक बनाया गया है। Bureau report, MP news, Indore.